भैया, हर साल पंद्रह अगस्त को अपना देश की आज़ादी होना की बहुत खुशी होती है। हाँ भैया, अंग्रेज़ों ने हम पर बहुत ज़्यादा जुल्म किए थे भाई।
अपना देश स्वतंत्र हो तो गर्व अनुभव होता है और स्वतंत्रता दिवस हर वर्ष इसी गर्व की अनुभूति कराता है। ये दोनों ग्रामीण भी इसी गर्व का अनुभव कर खुश हैं। इन दोनों की बातों को सुनकर कुछ अटपटा लग रहा है ना? क्योंकि इन दोनों ने वाक्य और शब्दों की अशुद्धियाँ की हैं। इन वाक्यों का शुद्ध रूप इस प्रकार होगा। हर साल 15 अगस्त को मुझे अपने देश के आजाद होने की बहुत खुशी होती है। हाँ, अंग्रेजों ने हम पर बहुत ज्यादा जुल्म किए थे। हिंदी जैसी बोली जाती है वैसी ही लिखी जाती है, इसलिए हिंदी भाषा को शुद्ध लिखने के लिए हमारे उच्चारण का शुद्ध होना बहुत जरूरी है। हिंदी लिखते समय वर्तनी की अधिकांश अशुद्धियाँ हमारे अशुद्ध उच्चारण के कारण ही होती हैं। इसके अलावा लिंग, वचन और कारक से संबंधित भी अनेक अशुद्धियाँ हिंदी में होती हैं। इसलिए हिंदी भाषा के शुद्ध लेखन के लिए वर्तनी के साथ-साथ वाक्य की संरचना का ज्ञान भी होना जरूरी है। हिंदी अधिकांश लोगों की मातृभाषा है, इसलिए हम इसके प्रयोग पर बहुत ध्यान नहीं देते हैं। हिंदी भाषा में होने वाली सबसे बड़ी भूल यह होती है कि हम बोलते कुछ हैं और लिखते कुछ और हैं। हम यहाँ वर्तनी और वाक्य संरचना संबंधी सभी मुख्य अशुद्धियों को बताकर उनके शुद्ध रूप का परिचय भी कराएंगे। वर्तनी संबंधी सामान्य अशुद्धियाँ। यहाँ वर्तनी संबंधी कुछ सामान्य अशुद्धियों की ओर ध्यान दिलाते हुए उनके शुद्ध रूप दिए जा रहे हैं। अ, आ संबंधी अशुद्धियाँ, अशुद्ध, शुद्ध। आध्यात्म, अध्यात्म, लागान, लगान, अनाधिकार, अनधिकार, आहार, आहार, आजाद, आजाद, आकाश, आकाश, नदान, नादान, साप्ताहिक, साप्ताहिक, अत्यधिक, अत्यधिक, आधीन, अधीन, अलौकिक, अलौकिक, तत्कालिक, तात्कालिक। ई, ई संबंधी अशुद्धियाँ, अशुद्ध, शुद्ध, बुद्धि, बुद्धि, परिणति, परिणति, दवाइयाँ, दवाइयाँ, पत्नी, पत्नी, दीपावली, दीपावली, बीमारी, बीमारी, परीक्षा, परीक्षा, दीवार, दीवार, मुनि, मुनि, अतिथि, अतिथि, उ, उ संबंधी अशुद्धियाँ, अशुद्ध, शुद्ध, प्रभु, प्रभु, मधु, मधु, रुपया, रुपया, शुरू, शुरू, तूफान, तूफान, रूप, रूप, दूसरा, दूसरा, दूध, दूध, डाकू, डाकू, साधु, साधु, गुरु गुरु, शिशु शिशु। ए, आई संबंधी अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध। चाहिए चाहिए, भाषाएँ भाषाएँ, ऐक्य ऐक्य, सैनिक सैनिक, ऐतिहासिक ऐतिहासिक, एनक ऐनक, सेना सेना, एड़ी एड़ी। ओ, औ संबंधी अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध। रोशनी रोशनी, औस, ओस, अलौकिक अलौकिक, औद्योगिक औद्योगिक, गौतम गौतम, औरत औरत, पकोड़ा पकौड़ा, बुद्ध बौद्ध, अंग अंग संबंधी अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध। कंचन कंचन, अंगुली अंगुली, दंग दंग, हंसना हंसना, दांत दांत, अंधेरा अंधेरा, कांच कांच, बांसुरी बांसुरी, चाँद चाँद, गंवार गंवार, शंकर शंकर, कंस कंस। ट ठ संबंधी अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध। गट्ठर गट्ठर, चिट्ठी चिट्ठी, श्रेष्ठ श्रेष्ठ, घनिष्ठ घनिष्ठ, निष्ठा निष्ठा, झूठा झूठा, नष्ट नष्ट, लट्ठा लट्ठा। ड, ढ, ण, अढ़ संबंधी अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध। फाड़ना फाड़ना, खिड़की खिड़की, गुड़िया गुड़िया, ढोलक ढोलक, पढ़ना पढ़ना, चढ़ना चढ़ना, मढ़ना मढ़ना, बुढ़िया बुढ़िया, टेढ़ा टेढ़ा, बूढ़ा बूढ़ा। र के प्रयोग संबंधी अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध। कार्यकर्म, कार्यक्रम, मूरख, मूर्ख, चंदर, चंद्र, करम, कर्म, अर्थ अर्थ, प्रणाम प्रणाम, सहस्त्र सहस्त्र, प्रतिज्ञा प्रतिज्ञा, मर्यादा मर्यादा, आशीर्वाद आशीर्वाद। र री संबंधी अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध, श्रृंगार श्रृंगार, ग्रहित गृहित, कृपा कृपा, ऋतु ऋतु, ऋषि ऋषि, पैतृक पैतृक, गृहस्थ गृहस्थ, पृथक पृथक। अन्य अशुद्धियाँ। अशुद्ध, शुद्ध। आह्लाद आह्लाद, कृतघ्न कृतघ्न, नमस्कार नमस्कार, चिन्ह चिन्ह, स्वास्थ्य स्वास्थ्य, कृपया कृपया, उज्जवल उज्जवल, तिरस्कार तिरस्कार, कलिष्ट क्लिष्ट, पूजनीय पूजनीय, अध्ययन अध्ययन, कवित्री कवयित्री, संन्यासी संन्यासी, प्रशंसा प्रशंसा। वाक्य रचना की अशुद्धियाँ। हम कई बार अज्ञानवश या गलत अभ्यास के कारण अशुद्ध वाक्यों को प्रयोग करते हैं। वाक्य रचना की अशुद्धियों का मुख्य कारण होता है व्याकरणिक नियमों की सही जानकारी न होना। शुद्ध वाक्यों के गठन में दो बातें महत्वपूर्ण हैं, पदक्रम और अन्विति। किसी भी वाक्य में पद यानी शब्द जिस क्रम में आते हैं उसे पदक्रम कहते हैं। सभी भाषाओं में पदक्रम अलग-अलग होता है।
हिंदी वाक्य में पहले कर्ता, कर्म एवं अंत में क्रियापद आते हैं। अन्विति का अर्थ है परस्पर मेल। वाक्य में प्रयुक्त पदों में लिंग, वचन, पुरुष के अनुसार क्रिया का प्रयोग ही अन्विति है।